दोस्तों नमस्कार, Hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं प्रसिद्ध कवि harivansh rai bachchan जी की कविता मैं हूँ उनके साथ खड़ी। कविता का भावार्थ जानेंगे, सारांश और उसके प्रश्नोत्तरों के बारे में बात करेंगे। यह परीक्षा उपयोगी दृष्टि से बात की जा रही है, इसलिए संक्षिप्त में है। यदि आप चाहें तो इनमें कुछ और शब्दों को, अपनी बातों को जोड़ सकते हैं जो कि आपके विद्यालय में पढ़ाया गया हो। तो यदि आप Hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर Hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। तो शुरुआत करते हैं। मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। पहले कविता का पाठ करेंगे, इसके बाद उसके व्याख्या जानेंगे। तो मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़, कभी नहीं जो तज सकते हैं अपना न्यायोचित अधिकार, कभी नहीं जो सह सकते हैं शीश नवाकर अत्याचार, एक अकेले हूँ या उनके साथ खड़ी हो भारी भीड़। मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़, निर्भय होकर घोषित करते जो अपने उद्गार विचार, जिनकी जिह्वा पर होता है उनके अंतर का अंगार, नहीं जिन्हें चुप कर सकती है आतताइयों की शमशीर। मैं हूं उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़, नहीं झुका सकते जो दुनिया से करने को समझौता, ऊंचे से ऊंचे सपनों को, को जो देते रहते जो न्योता, दूर देखते जिनकी पैनी आंख, भविष्यतम का तम चीर, मैं हूं उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। तो प्रसंग के बारे में लिखेंगे तो आप लिखिएगा कि प्रस्तुत कविता में कवि ने मनुष्य को अन्याय के आगे न झुकने और अपने न्यायोचित अधिकारों के लिए लड़ने और निरंतर संघर्ष करते रहने की प्रेरणा दी है। व्याख्या में आप लिखिएगा कि कवि कहते हैं कि मैं उन लोगों के साथ हूं जो कि स्वावलंबी हैं, अपना काम जो स्वयं करते हैं और किसी दूसरे पर आश्रित नहीं रहते। वे लोग अपना उचित अधिकार नहीं छोड़ते हैं और वे लोग अत्याचार को सिर झुकाकर नहीं सहते हैं, अत्याचार के विरुद्ध संघर्ष करते हैं, चाहे वे अकेले हों या उनके साथ भीड़ हो, वे स्वावलंबन का ही सहारा लेते हैं। अपने ऊपर उनको विश्वास है, अपने हृदय के विचारों को निर्भयतापूर्वक प्रकट करते हैं। यदि यदि उनके हृदय में कोई क्रोधपूर्ण बात आती भी है तो, तो उसे भी वह सबके सामने कह देते हैं। उन लोगों को अत्याचारियों की तलवार भी चुप नहीं कर सकती है, अर्थात वे लोग अत्याचारियों के सामने नहीं झुकते हैं। कभी उनका ही साथ देगा जो कि स्वावलंबी हैं। इसके बाद है कवि लिखते हैं, जो अपने कंधों से पर्वत से बढ़कर टक्कर लेते हैं, पथ की बाधाओं को जिनके पांव चुनौती देते हैं, जिनको नहीं, बांध नहीं सकती है लोहे की बेड़ी जंजीर, मैं हूं उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। जो चलते हैं अपने छप्पर से ऊपर लूका धरकर, हर जीत का सौदा करते जो प्राणों की बाजी पर, कूद उदधि में नहीं उलटकर जो फिर ताका करते तीर, मैं उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। जिनको यह अवकाश नहीं देखे कब तारे अनुकूल, जिनको यह परवाह नहीं कब तक भद्रा कब दिक्षूल, जिनके हाथों की चाबुक से चलती उनकी तकदीर, मैं हूं उनके साथ खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीढ़। तुम हो कौन कहो जो मुझसे सही गलत पथ लो जान, सोच सोच कर पूछ पूछ कर बोलो कब चलता तूफान।
सतपथ हुआ है जिस पर अपनी छाती ताने जाते वीर, मैं उनके साथ खड़े जो सीधी रखते अपनी रीढ़। तो कभी यहाँ पे कहते हैं कि स्वावलंबी लोग अपने कंधों से बढ़कर पर्वत से टक्कर लेते हैं, अर्थात अपनी शक्ति से अधिक कार्य करके दिखा देते हैं। मार्ग की बाधाओं को वे गिनते नहीं है, उनके मार्ग में कितनी भी बाधाएँ आ जाए उनके पैर रुकते नहीं है, उन्हें कोई भी लोहे की जंजीर बांधकर नहीं रख सकती है, कोई भी शक्ति उन्हें गुलाम नहीं बना सकती है। कभी उनके साथ ही चलेगा जो अपनी रीढ़ सीधी रखते हैं, अर्थात वे स्वावलंबी हैं। कवि का कहना है कि वे लोग इतने साहसी होते हैं कि अपनी छप्पर छप्पर पर जलती हुई लकड़ी भी रख देते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि वे खतरों से खेलते हैं, आग भी उनके छप्पर को जला नहीं सकती, कोई भी बाधा उनके साहस को रोक नहीं सकती। वे अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए प्राणों की बाजी भी लगा देते हैं। वे समुद्र में कूद कर लौट कर किनारे की तरफ नहीं देखते हैं, निरंतर साहस के साथ आगे बढ़ते हैं। कवि का तात्पर्य यह है कि कठिन कार्य शुरू करने के बाद यह नहीं सोचते कि यह कार्य क्यों शुरू किया। कवि उन लोगों के साथ हैं जो कि स्वावलंबी हैं। अब हम कविता के सारांश के बारे में बात करें तो मैं हूं उनके साथ खड़ी कविता में कवि हरबंस harivansh rai bachchan जी ने अपने अनोखे अंदाज में मनुष्य को अन्याय के आगे न झुकने, अपने अधिकारों के लिए लड़ने और मनुष्य को अन्याय के आगे न लड़ आगे न झुकने, अपने अधिकारों के लिए लड़ने और निरंतर संघर्ष करने की प्रेरणा दी है। वे व्यक्ति जो स्वावलंबी हैं, साहसी हैं, वो अपना न्यायोचित अधिकार छोड़ते नहीं हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि न्यायपूर्वक अपने अधिकार को लेने में कोई बुराई नहीं है, जो अपना अधिकार है उसे प्राप्त करना चाहिए। यदि हम अपना अधिकार छोड़ते हैं तो सामने वाला हमें कायर समझता है और आगे भी दबाव डालता है। कभी भी हमें अत्याचार के सामने नहीं झुकना चाहिए। अत्याचार करना या अत्याचार सहना दोनों ही गलत है। हमें अपने कार्य को करने के लिए भीड़ की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। हमें इतनी सामर्थ्य होनी चाहिए कि निर्दिष्ट काम को अकेले ही कर सकें। स्वावलंबी व्यक्ति को कभी भी किसी से डरना नहीं चाहिए। वो अपने हृदय के उद्गारों को निर्भय होकर प्रकट करते हैं। वे लोग अत्याचारियों के सामने नहीं झुकते हैं। सभी लोग ऐसे ही वीर बने जो कि अत्याचारियों की शमशीरों से घबराए नहीं, बल्कि निर्भयतापूर्वक उनका सामना करें। वे लोग अपनी ताकत से अधिक काम करके दिखाते हैं और मार्ग की बाधाओं या और या तकलीफों की ओर ध्यान न देते हुए निरंतर आगे बढ़ते जाते हैं। कभी कहते हैं कि सभी भारतवासी ऐसे ही बने। कभी भी उन लोगों के साथ है जो कि स्वावलंबी हैं। सफलता भी उन्हीं के साथ रहती जो कि अपना काम स्वयं भी करते हैं। कोई भी व्यक्ति उन्हें गुलाम बनाकर नहीं रह सकता या उन्हें गुलामी की बेड़ियां उन्हें नहीं पहना सकता। वे अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए प्राणों की बाजी भी लगा देते हैं और देश की आज़ादी के लिए प्राणों की बाजी लगाकर ही प्राप्त की जाती है। हमें भी वैसा ही साहस और शक्ति प्राप्त करनी चाहिए। हमें अपना कठिन काम प्रारंभ करके फिर लौट कर नहीं देखना चाहिए। कितना ही कठिन काम हो उसे पूरा करके ही विश्राम लें।
यदि हम काम शुरू करके अधूरा छोड़ देंगे तो हमारी शक्ति और समय व्यर्थ गया। अतः काम शुरू करने से पहले सोच विचार लें, पर शुरू करने के बाद उसे पूरा करके ही दम लें। स्वावलंबी व्यक्ति खतरों की परवाह नहीं करते। जब हमारे देश में ऐसे ही भी होंगे तभी हमारा देश का गौरव बढ़ेगा। इसीलिए कवि इस कविता के द्वारा अधिक से अधिक लोगों को प्रेरणा देकर स्वावलंबी बनाना चाहता है। अब देखिए, प्रश्न यह महत्वपूर्ण है कि प्रस्तुत कविता के आधार पर बताइए कि मैं हूं उनके साथ खड़ी कविता के आधार पर कि कवि किन लोगों के साथ हैं। इस तरह के प्रश्न आपके परीक्षाओं में आ सकते हैं। तो आप यह लिखिएगा कि कवि harivansh rai bachchan जी मैं हूं उनके साथ कविता में बताते हैं कि वह उन लोगों के साथ हैं जो अपनी रीढ़ सीधी रखते हैं। तो रीढ़ सीधी रखने से कवि का तात्पर्य क्या है कि अपने सहारे पर खड़ा होना या बिना बिना किसी सहारे के खड़ा होना। इसका सीधा साधा तात्पर्य यह है कि स्वावलंबी होना। जो लोग स्वावलंबी होते हैं समाज में उनका सम्मान होता है और सभी लोग उनका साथ देने के लिए के लिए तैयार। जो लोग स्वावलंबी होते हैं समाज में उनका सम्मान होता है और सभी लोग उनका साथ देने को तैयार रहते हैं। यहाँ कवि ने ऐसे लोगों को उत्साहित किया है जो कि अपना काम स्वयं करते हैं। दूसरी तरफ उसने उन लोगों को निरुत्साहित किया है जो अपने काम में हमेशा दूसरों का सहारा मांगते रहते हैं। कवि उन उन्हीं लोगों के साथ हैं जो कि स्वावलंबी हैं। सफलता भी उन्हीं के उन्हीं के भाग्य में आती है। कवि कहते हैं कि ऐसे लोग अपने न्यायोचित अधिकार को छोड़ते नहीं हैं। वे कभी भी अत्याचारी के सामने झुकते नहीं हैं, चाहे वे अकेले हों या भीड़ उनके साथ खड़ी हो। वे कभी किसी से डरते नहीं हैं और वे अपने भाग्य के सहारे नहीं रहते हैं और अपने मन के विचारों को निर्भय होकर प्रकट करते हैं। उनके हृदय की क्रोध भरी बातें भी उनकी जीवा पर आ जाती हैं। उन्हें अत्याचारियों की तलवार भी नहीं चुप रख सकती हैं, अर्थात वे किसी से डरकर नहीं रहते हैं और न ही किसी से दबकर काम करते हैं। अत्याचारी भी उनसे घबराते हैं। ऐसे निर्भय निर्भय स्वावलंबी पुरुषों के साथ ही कभी रहना चाहता है। ये लोग अपनी सामर्थ्य से अधिक काम करके दिखा देते हैं। रास्ते के कांटे या कार्य में आई हुई बाधाएं उन्हें काम करने से नहीं रोक पाती। वे तो बाधाओं को भी चुनौती देते हैं। उन लोगों को जो स्वावलंबी हैं और कोई भी व्यक्ति या देश परतंत्रता की बेड़ी नहीं पहन पहन सकता। कभी उन लोगों के साथ रहना चाहता है। वे लोग खतरों से घबराते नहीं और हार जीत का सौदा अपने प्राणों की बाजी लगा के करते हैं। काम शुरू करके लौट कर देखते नहीं वापस फिर आके। काम कितना भी कठिन हो शुरू करके फिर पश्चाताप नहीं करते, बल्कि उसे पूरा करते हैं। ऐसे लोगों के बल पर ही देश की लाज और गौरव निर्भर है। कभी अन्य लोगों को भी प्रेरणा दे रहा है कि वे स्वावलंबी बने। कभी भी ऐसे ही कर्मवीर व स्वावलंबी लोगों के साथ ही रहना चाहता है। तो इस प्रकार हम इस कविता में आ, मैं उनके साथ कविता के हम का पाठ हम लोगों ने किया, उसके सप्रसंग व्याख्या और भावार्थ को समझा और उसका सारांश क्या है कविता का, मैं उन, उनके साथ खड़ी कविता का सारांश क्या है, harivansh rai bachchan जी द्वारा लिखी, उसको हम लोगों ने यहाँ पे बात की और उसके महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों के बारे में बात किया। यदि आपको यह कविता और उसके भावार्थ, सारांश, प्रश्नोत्तर लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप मैं हूं उनके साथ खड़ी कविता का भावार्थ, सारांश, प्रश्नोत्तर आप लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ अपने विषय और अध्ययन संबंधित यदि आपको और अधिक नोट्स चाहिए तो आप hindikunj dot com, hindikunj dot com को विजिट करें, वहां पे आपके लिए उपयोगी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई गई है। आशा करता हूं कि वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। यदि आप Hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर Hindikunj चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।